Morning students, my name is Reena Singh. I am an assistant teacher Dr. Devendra Pal Saraswati Vidya Mandir Inter College BILARI Moradabad. Today we shall study EnglishRainbow for class 6, chapter number 3. तो आज हम पढ़ेंगे chapter 3 The Magic Show, जिसका नाम है। एक इंटरेस्टिंग स्टोरी होने वाली है ये हमारी, और बड़े ध्यान से पढ़ेंगे और चैप्टर को रीड करते समय अपनी बुक सामने खोलकर रखेंगे सभी छात्र। मैजिक शो, जैसा कि आप चैप्टर का नाम है आपका मैजिक शो, तो उसमें आप देख रहे हैं कि एक जादूगर है, वो अपना मैजिक दिखा रहा है और इसमें कुछ ऑडियंस है यानी दर्शक हैं जो देखने के लिए आए हैं। तो आइए देखते हैं किस प्रकार वो मैजिक शो अपना दिखाता है। Karishma is a cute little village girl. Karishma एक गांव में रहने वाली एक प्यारी सी लड़की है। She lives with her grandparents in a small village named Dholakpur. वह अपने दादी दादाजी के साथ एक छोटे से गांव जिसका नाम क्या है ढोलकपुर में रहती है। She loves her granny very much. और वह अपनी ग्रैनी यानी अपनी दादी को बहुत ही प्यार करती है। Once her loving granny takes her to the nearby city Ghazipur to watch a magic show. Once यानी एक बार, हर लविंग ग्रैनी उसकी प्यारी सी दादी जो उसे बहुत, जिससे वो बहुत प्यार करती थी, टेक्स हर उसे ले गई नियर बाई पास ही के शहर गाजीपुर में, किस लिए, to watch a magic show, एक जादू का कार्यक्रम दिखाने के लिए। दे एंटर द हॉल, और वे एंटर यानी प्रवेश करती हैं हॉल में। तो करिश्मा बोलती है wow how colourful the hall is, कि ये कितना रंगीन हॉल है। ग्रैनी, फिर उसकी दादी बोलती है yes the hall is very big and decorated with bright colours. Decorated यानी सजाया हुआ है, वेरी बिग बहुत बड़ा। हाँ ये हॉल बहुत बड़ा है और सजाया हुआ है विद ब्राइट कलर्स यानी ब्राइट मीन्स चमकीले, कलर्स मीन्स रंगों से। ये हॉल बहुत बड़ा है और चमकीले रंगों से सजाया हुआ है। करिश्मा फिर कहती है I am excited to see the magic. I am excited यानी उत्तेजित हूँ, टू सी देखने के लिए, क्या मैजिक यानी जादू। तो करिश्मा बोलती है मैं बहुत उत्साहित हूँ जादू देखने के लिए। ग्रैनी मी टू, ग्रैनी बोलती है हाँ मैं भी। Karishma oh my god they have switched off the light. हे ईश्वर लाइट चली गई, यानी वहाँ की लाइट बुझा दी जाती है, स्विच ऑफ कर दी जाती हैं, बंद कर दी जाती हैं। I can not सी, मैं कुछ भी देख नहीं सकती। It is dark all around, यहाँ सारे तरफ क्या हो गया, चारों तरफ अंधेरा हो गया। फिर ग्रैनी, ग्रैनी बोलती हैं बी क्वाइट, शांत रहो, and look at the stage, और स्टेज की तरफ देखो। There is a dim light, यहाँ पर क्या है, बहुत ही धीमी, डिम मीन्स धीमी, हल्का प्रकाश है। The show begins with Ganesh Vandana, और जो शो होता है, कार्यक्रम होता है, वो गणेश वंदना के साथ शुरू होता है। करिश्मा फिर कहती, Granny look how beautiful they are dressed up. Granny यानी दादी, देखो कितनी सुंदर उन्होंने क्या पहनी है, ड्रेस यानी पोशाक पहने हुए हैं। ग्रैनी यस डियर, हाँ प्रिय। Karishma who is that fat man in the middle, who is that fat man, fat यानी मोटा व्यक्ति, इन मीन्स में, मिडिल मीन्स बीच में, ये मोटा व्यक्ति बीच में स्टेज में, में कौन है। ग्रैनी इशारा करती, pointing to at the man, उस व्यक्ति की तरफ, पॉइंटिंग यानी इशारा करती हुई। That man यानी वह व्यक्ति, who is wearing, who is यानी जो पहने हुए है, अ ब्लू ड्रेस एक नीली dress, and has a magic stick in his hand, और उसके हाथ में क्या है, एक जादुई स्टिक यानी जादुई छड़ी, इन his hand उसके हाथ में है। वो व्यक्ति जो नीले रंग की ड्रेस पहने हुए है उसके हाथ में क्या है, एक जादू की छड़ी है, उसकी दादी ने उसे इशारा करते हुए बताया। फिर करिश्मा बोलती है यस ग्रैनी, हाँ दादी। ग्रैनी फिर उससे बताती है he is a magician, वह एक मैजिशियन मतलब जादूगर है। He does magic tricks, और वह क्या दिखाएगा अब, अपनी जादुई ट्रिक्स मीन्स चाल होती है या जादुई तरकीबें दिखाएगा। द मैजिशियन यानी जादूगर shows an empty magic box to the audience. जो मैजिशियन था, जादूगर था, उसने शोज एन एम्प्टी, एम्प्टी यानी खाली, मैजिक मीन्स जादुई, बॉक्स मीन्स डिब्बा, टू द ऑडियंस, ऑडियंस होते हैं दर्शक जो वहाँ पर देख रहे होते हैं उसका शो जादूगर का। तो उन्होंने उन्हें ऑडियंस को यानी दर्शकों को क्या दिखाया, एक खाली बॉक्स यानी खाली डिब्बा दिखाया।
एंड स्पेल समथिंग, और स्पेल मीन्स कुछ मंत्र बोले। फिर क्या हुआ? Red, pink, green, yellow, orange coloured stand ribbons and petals of different flowers start coming out of it. और जब उसने क्या किया, ऑडियंस को खाली डिब्बा दिखाया, फिर उसमें मंत्र पढ़े, तो फिर उसमें से क्या निकला? ला, लाल, गुलाबी, हरी, पीली और नारंगी रंग के उसमें से क्या निकले? रिबन निकले। रिबन यानी फीते निकले। And petals of different flowers, और विभिन्न प्रकार के, पीटल्स मीन्स पंखुड़ियाँ, विभिन्न प्रकार की फूलों की पंखुड़ियाँ उसमें से आनी बाहर हो गई, जो उसने खाली बॉक्स दिखाया था ऑडियंस को। Karishma, how wonderful it is, ये कितना शानदार है, करिश्मा बहुत आश्चर्यचकित होकर कहती है। ग्रैनी बोलती है यस it is, हाँ ये बहुत ही शानदार है। The magician calls Karishma to the stage, जादूगर होता है उसने वह करिश्मा को स्टेज पर बुलाता है। स्टेज यानी मंच पर, जहाँ पर वो अपना जादू दिखा रहा होता है, करतब दिखा रहा होता है। कॉल्स मीन्स बुलाता है किसे? करिश्मा को। कौन? जादूगर। And takes, takes a ten rupee coin from her, और उससे क्या लेता है? दस रुपये के एक सिक्का उससे लेता है। He closes his hand and chants something, और वो क्या करता है? अपना हाथ यानी क्लोजेज his hand, मुट्ठी बंद करता है, एंड चांट समथिंग, और कुछ बोलना प्रारंभ करता है, यानी कुछ बोलता है। The coin despair, तब क्या होता है? कॉइन यानी सिक्का क्या हो जाता है? डिस्पेयर में गायब हो जाता है। Karishma, where is my coin, फिर करिश्मा बोलते हैं मेरा सिक्का कहाँ गया? मैजिशियन जादूगर बोलता है लाफिंग, विच कॉइन, कौन सा कॉइन, यानी लाफिंग यानी हँसते हुए बोलता है कौन सा सिक्का। करिश्मा रिपीट करती दोबारा से, the one which I gave you, वो जो मैंने आपको दिया था, which means जो, I means मैंने और गेव मीन्स दिया था, you means आपको। करिश्मा बोलती है जादूगर से वो सिक्का जो मैंने आपको दिया था। फिर मैजिशियन बोलता है no you have not given me any coin.
नहीं। You have not given me any coin, तुमने मुझे कोई सिक्का नहीं दिया था। Check it in your pocket, तुम अपने पॉकेट मीन्स जेब, your means अपनी, चेक मीन्स ढूंढो या दोबारा से उसमें हाथ डालकर देखो, अपनी जेब दोबारा से चेक करो। To her surprise she finds the coin in her pocket. और तब क्या हो जाता है, उसे बहुत ही आश्चर्य होता है, सरप्राइज होता है मीन्स आश्चर्य होता है। शी फाइंड्स वह प्राप्त करती है कॉइन को, सिक्के को, इन हर पॉकेट यानी अपनी ही पॉकेट में, जेब में। एवरीबॉडी क्लैप्स, और सभी जो वहाँ पर बैठे होते हैं प्रत्येक क्या करते हैं, क्लैप्स में ताली बजाते हैं। One after the other the magician showed many tricks, और वन आफ्टर द अदर, और उसके बाद में मैजिशियन जो जादूगर होता है, शोव्ड मीन्स दिखाता है, मैनी ट्रिक्स बहुत से करतब तरकीबें दिखाता है। The people were spell bound, spell bound यानी मंत्रमुग्ध, उससे बहुत ही मंत्रमुग्ध हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं। द पीपल, पीपल मीन्स लोग जो वहाँ दर्शक होते हैं, बैठे हुए होते हैं, वो बहुत ही मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। करिश्मा बोलते granny how nicely he does it, इसने बहुत कितना अच्छा दिखाया था। Granny yes that is why he is a magician. फिर ग्रैनी उसे समझाती है हाँ that is why उसने क्यों किया, क्योंकि वह एक क्या है, मैजिशियन यानी जादूगर है। तो इसी के साथ ये हमारी जो मैजिशियन हमने स्टोरी पढ़ी The Magic Show, ये समाप्त होती है। और इसमें हमने देखा कि किस तरह से एक जादूगर ने सिक्के को गायब कर दिया, उसे उस करिश्मा के पॉकेट में पहुंचा दिया और एक खाली डिब्बे से विभिन्न प्रकार के फूल फ्लावर निकाले। इससे क्या हुआ, बहुत ही सभी दर्शक और करिश्मा बहुत ही आकर्षित हुए। इसके साथ ही हमने देखा कि इसमें कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड थे जिनका हमें इसमें मीनिंग देखते हैं साथ ही साथ। जैसे था डेकोरेटेड, डेकोरेटेड यानी सजाया हुआ, पूरे हॉल को जो सजाते हैं उसे बोलते हैं डेकोरेटेड। ऑडियंस आया था डिफ़िकल्ट वर्ड में, तो ऑडियंस में दर्शक, दर्शक बोलते हैं जो किसी हॉल में या किसी शो को या किसी कार्यक्रम को देखते हैं। जैसे आप भी असेंबली होती है और कोई कार्यक्रम होता है, कोई हमारे अतिथि वगैरह आते हैं, बोलते हैं, तो उन्हें जो देखते हैं आप उस समय क्या होते हैं, ऑडियंस यानी दर्शक। स्पेल्स, स्पेल्स होता है मंत्र बोलना। जैसा कि आपने देखा होगा हवन वगैरह होते हैं तभी मंत्र बोले जाते हैं, तो वहाँ पर जो जादूगर होते हैं वो भी कुछ मंत्र बोलते हैं, तो उसे बोलते हैं स्पेल्स। पीटल्स, पेटल्स होते हैं फूल की पंखुड़ियाँ, जो फूल में पत्तियाँ होती हैं छोटी-छोटी। डिस्पेयर्स, डिस्पेयर्स होते हैं गायब होना।
स्पेल बाउंड, स्पेल बाउंड यानी मंत्रमुग्ध होना, किसी पर बहुत ही मोहित हो जाना, बिल्कुल उसमें खो जाना। तो हमने देखे ये कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड। इसी के साथ ये चैप्टर हमारा समाप्त होता है और इसके क्वेश्चन आंसर और एक्सरसाइज आपको पीडीएफ में मिल जाएगी।